पिछली वीडियो में हमने बजट डेफिसिट यानी फिस्कल डेफिसिट तक देख लिया था। इसके बाद अब आता है नया रेवेन्यू डेफिसिट। ये तीन तरह के डेफिसिट होते हैं। हमने एक कर लिया है बजट डेफिसिट, अब दूसरा हम कर रहे हैं रेवेन्यू डेफिसिट। इसे बोलते हैं राजस्व घाटा। तो रेवेन्यू डेफिसिट वो होता है जब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ना ज़्यादा हो रेवेन्यू रिसिप्ट से। मान लो को हमें रेवेन्यू रिसिप्ट्स मिलने वाले हैं सौ और हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होने वाला है एक सौ बीस, तो ये बीस रुपये क्या है हमारा ट्वेंटी रुपीज़, ये हमारा रेवेन्यू डेफिसिट आर डी। तो फॉर्मूला देखो आर डी का क्या है, आर डी का फॉर्मूला है आर ई यानी revenue expenditure minus revenue receipts, ठीक है। तो ये हमारा निकल कर आ गया राजस्व घाटा। अब देखो ये राजस्व घाटा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपको पता ही है जो सब्सिडीज़ वगैरह के लिए खर्चा होता है, सैलरी वगैरह पेंशन वगैरह के लिए, जिससे सरकार की कोई एसेट्स वगैरह नहीं बनती है या लाइबिलिटीज़ नहीं घटती है। और रेवेन्यू रिसिप्ट्स भी आपको पता है जो पार्ट वन और पार्ट टू में मैंने बताया कि टैक्स वगैरह और नॉन टैक्स रेवेन्यू जो मिलता है उसे बोलते हैं रेवेन्यू रिसिप्ट्स। अब बात आती है कि रेवेन्यू रिसिप्ट रेवेन्यू डेफिसिट जो होता है क्या उसके कुछ इम्प्लीकेशंस हैं, तो क्या उनके कुछ इम्प्लीकेशंस अर्थ या संकेत हैं। तो जैसे कि हमने फिस्कल डेफिसिट के पढ़े थे कि उसके कुछ संकेत हैं, उसका कुछ अर्थ है, उसी तरह इसका भी है। तो देखो इसका भी यही संकेत है कि अगर हमारा रेवेन्यू डेफिसिट होता है यानी राजस्व घाटा होता है तो ये संकेत देता है कि सरकार की फाइनेंशियल पोजीशन ठीक नहीं है, क्योंकि सरकार की रेवेन्यू रिसिप्ट्स तो कम है यानी राजस्व प्राप्तियाँ कम है और राजस्व व्यय ज़्यादा है, यानी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर सरकार का ज़्यादा है, ठीक। अब यानी दिखाता है सरकार पर फाइनेंशियल बोझ यानी वित्तीय बोझ अधिक है। दूसरा ये संकेत देता है या राजस्व घाटे का अर्थ है कि सरकार को अपने खर्चे कम करने चाहिए, अपना एक्सपेंडिचर रिड्यूस करना चाहिए, यानी सरकार को अपने व्यय कम करने चाहिए। तीसरा पॉइंट है कि सरकार को अपने इनकम एंड प्रॉफिट के सोर्सेज को बढ़ाना चाहिए, किसी भी तरह लाभ और आय के स्रोत को बढ़ाना चाहिए। चौथा इसका संकेत है या अर्थ है कि सरकार को अब मनी बोरो करना पड़ेगा, क्योंकि सरकार के राजस्व प्राप्तियाँ कम है और सरकार के खर्चे ज़्यादा हैं, राजस्व एक्सपेंडिचर। तो ये शो करता है कि सरकार को अब दो चीज़ें करनी पड़ेंगी, या तो सरकार को अब अपनी एसेट्स बेचनी पड़ेंगी, वहाँ से पैसे जुटाने पड़ेंगे, या सरकार को लोन लेना पड़ेगा, क्योंकि रेवेन्यू रिसिप्ट्स तो हमने कंप्लीट कर लिए, अब कैपिटल रिसिप्ट्स ही बचती हैं, है ना, क्योंकि रेवेन्यू रिसिप्ट्स तो ज़्यादा मतलब कम है और खर्चा ज़्यादा है, तो अब कैपिटल रिसिप्ट्स का सहारा लेना पड़ेगा। और कैपिटल रिसिप्ट्स कौन सी होती हैं, वो जिसमें या तो एसेट्स बिके या लाइबिलिटीज़ बढ़े, या तो लोन लिया जाए या एसेट्स बेची जाए। तो अब या तो सरकार को अपनी एसेट्स को क्या करना पड़ेगा, सेल करना पड़ेगा या लोन लेना पड़ेगा। यानी कि सरकार को चौथा पॉइंट संकेत करता है इस रेवेन्यू डेफिसिट का कि सरकार को या तो एसेट्स बेचनी पड़ेगी या लोन लेना पड़ेगा। इसके बाद आता है प्राइमरी डेफिसिट। प्राइमरी डेफिसिट, अभी प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है, हिंदी में बोलते हैं इसे प्राथमिक घाटा।
अभी प्राथमिक घाटा क्या होता है? प्राथमिक घाटे का फॉर्मूला होता है fiscal deficit FD minus interest payment interest payment. अब देखो, जो हमारा अभी फिस्कल डेफिसिट ऊपर निकला था ना, जिसमें टोटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा थे टोटल रेवेन्यू से, ये वाला, ये फिस्कल डेफिसिट जो निकल कर आ रहा था, जिसमें टोटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा होते थे टोटल रेवेन्यू से, मान लो टोटल सॉरी टोटल रिसिप्ट्स, मान लो टोटल रिसिप्ट्स है नब्बे और टोटल एक्सपेंडिचर है दस सौ, सॉरी तो सरकार का घाटा कितना है दस। अब नीचे आ जाओ। अब जैसे कि हमें पता है यहाँ, ये जो टोटल एक्सपेंडिचर वाला पार्ट है हमारा, ये ना, ये टोटल एक्सपेंडिचर, इसमें हमारे जो पिछले लोन लिए हुए हैं ना, उसका ब्याज का भुगतान भी होता है। तो आप रियल बजट देखोगे ना, एक्चुअल बजट, तो उसमें आप देखोगे कि काफ़ी बड़ा भाग जो है ना वो बजट ब्याज का है, जिसमें हम पिछले लोन के लिए हुए जो ब्याज का भुगतान कर रहे हैं, यानी पिछले लोनों का जो ब्याज है वो भी काफ़ी बड़ा पार्ट प्ले करता है हमारे एक्सपेंडिचर में। तो जो फिस्कल डेफिसिट अभी ऊपर दस रुपये का हुआ, मान लो पिछले जो लोन चल रहे हैं उनका जो ब्याज है वो दस है, तो प्राइमरी डेफिसिट कितना आ जाएगा हमारा ज़ीरो। यानी प्राइमरी डेफिसिट जो है वो है formula fiscal deficit minus interest payment. और अगर फिस्कल डेफिसिट दस और पिछले लोनों के ब्याज चल रहा है दस, तो ये ज़ीरो आ गया। ये ज़ीरो दिखाता है कि जो हमारा घाटा हो रहा है ये ये हो ही ब्याज की वजह से रहा है, क्योंकि जितना घाटा उतना ही ब्याज। इसका मतलब ये जो घाटा हो रहा है ना, ये जो एक्स्ट्रा पैसे खर्च हो रहे हैं ये ब्याज की वजह से ही खर्च हो रहे हैं, ठीक। अब दूसरी चीज़, मान लो आपका प्राइमरी डेफिसिट निकाल रहे हैं हम, फिस्कल डेफिसिट दे रखा है दस और इंटरेस्ट पेमेंट दे रखा है पाँच, तो पाँच आया प्राइमरी डेफिसिट। अब ये पाँच क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि जितना हमारा प्राइमरी जो जितना हमारा जो घाटा हो रहा है ना, उसमें से आधा कुछ तो ब्याज जा रहा है और बाकी खर्चे भी हैं। इसका मतलब ये दिखा रहा है कि बाकी खर्चे भी हैं, बाकी खर्चे भी हैं घाटे में। इंग्लिश में बोलेंगे तो कि अदर एक्सपेंडिचर्स भी हैं उसमें, ठीक है, घाटे में। तीसरा सिचुएशन देखते हैं कि अगर प्राइमरी डेफिसिट हमें निकालना है और हमारा फिस्कल डेफिसिट दे रखा है दस और जबकि हमारा ब्याज है ज़्यादा, यानी हमारा जो नेगेटिव आ रहा है, अगर हमारा नेगेटिव यानी ऋणात्मक आता है प्राइमरी डेफिसिट, तो ये शो करता है कि हमारे घाटे से भी ज़्यादा है, घाटे से भी ज़्यादा है ब्याज। इसके बाद क्वेश्चन बनता है कि क्या संकेत देता है ये प्राइमरी डेफिसिट, या इसके क्या अर्थ हैं या क्या इम्प्लीकेशन है, क्या इंडिकेशन हैं। तो इसके संकेत में देखेंगे तो पहला पॉइंट है इसका इम्प्लीकेशन में कि जो हमारा प्राइमरी डेफिसिट है वो डिफरेंस है किसका, फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट का। फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट का डिफरेंस है। तो पहला ये इंडिकेशन लिख देंगे। दूसरा लिखेंगे, अगर हमारा प्राइमरी डेफिसिट ज़ीरो है तो ये दिखाता है कि पूरा पूर्ण राजकोषीय घाटा ब्याज के कारण हो रहा है, इंग्लिश में लिखेंगे full fiscal deficit is due to interest payment. तीसरा हमें दिखाएगा, इसका संकेत देता ही है कि सरकार के ऊपर फाइनेंशियल बर्डन है और सरकार को अपने, सरकार को अपने एक्सपेंडिचर को कम करना चाहिए, खर्चे कम करने चाहिए, सरकार को अपने खर्चे कम करने चाहिए। पांचवा, सरकार को अपने आय और लाभ के स्रोत बढ़ाने चाहिए। Government should increase its income and profit source, यानी सरकार को अपने आय और लाभ के स्रोत बढ़ाने चाहिए। अब देखो डेफिनेशंस हमने जो ऊपर फिस्कल डेफिसिट और रेवेन्यू डेफिसिट और इंटरेस्ट सॉरी प्राइमरी डेफिसिट, इनके तीनों की एक डेफिनेशन यहाँ लिख देते हैं। फिस्कल डेफिसिट की होगी when total expenditure is greater than than total receipts, total receipts bracket में एक्सक्लूडिंग बोरोइंग, क्योंकि हम इसमें बोरोइंग को अभी शामिल नहीं कर रहे। That is called fiscal deficit. Fiscal deficit जब कुल व्यय कुल प्राप्तियों, इसमें कुल प्राप्तियों में ऋण को हटाकर, अभी हमने इसमें ऋण को शामिल नहीं किया है, से अधिक हो तो उसे राजकोषीय घाटा कहते हैं। इसके बाद है revenue deficit, when revenue expenditure is greater than revenue receipts, that is called revenue deficit. जब राजस्व, एक सेकंड, राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो तो उसे राजस्व घाटा कहते हैं। इसके बाद है प्राइमरी डेफिसिट की definition. It is the difference between fiscal deficit and interest interest payment. यह राजकोषीय घाटा और ब्याज के भुगतान का अंतर है।
का अंतर है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं कुछ। मान लीजिए आपको फिस्कल डेफिसिट दे रखा है एग्जाम में फोर्टी और इंटरेस्ट पेमेंट दे रखा है आपको थर्टी फाइव और बोल रखा है प्राइमरी डेफिसिट निकालो। प्राइमरी डेफिसिट का फॉर्मूला क्या है? Fiscal deficit minus interest payment, यही था। Fiscal deficit forty, interest payment thirty five, तो कितना आ गया? Primary deficit five. Question अगर दे रखा है कि फिस्कल डेफिसिट आपको मान लीजिए दे रखा है थर्टी और इंटरेस्ट पेमेंट पच्चीस, बोला है प्राइमरी डेफिसिट निकालो, तो प्राइमरी डेफिसिट का formula fiscal deficit minus interest payment, तो तीस में से पच्चीस गए तो आंसर पाँच, पाँच आ गया आपका प्राइमरी डेफिसिट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मान लो अब आपको दे रखा है फिस्कल डेफिसिट कितना पच्चीस और आपको प्राइमरी डेफिसिट दे रखा है बीस, अब बोला है इंटरेस्ट पेमेंट निकालो, तो प्राइमरी डेफिसिट का फॉर्मूला है fiscal deficit minus interest payment. Primary deficit कितना रखा है बीस, फिस्कल डेफिसिट कितना रखा है पच्चीस, यहाँ इंटरेस्ट पेमेंट निकालनी है तो इंटरेस्ट पेमेंट इधर आ जाएगा पच्चीस माइनस बीस तो कितना आ जाएगा फाइव। अगला देखो, फिस्कल डेफिसिट आपको नहीं दे रखा और आपको प्राइमरी डेफिसिट दे रखा है पच्चीस और इंटरेस्ट पेमेंट दे रखा है दस, बोला फिस्कल डेफिसिट निकालो, तो प्राइमरी डेफिसिट का फॉर्मूला क्या है? Fiscal deficit minus I P interest payment. Primary deficit कितना रखा है आपको पच्चीस, फिस्कल डेफिसिट पता नहीं, ठीक, इंटरेस्ट पेमेंट दस, तो ये दस इधर जाके क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, thirty five twenty five plus ten, तो फिस्कल डेफिसिट कितना आ जाएगा? थर्टी फाइव। तो इस तरीके से आगे पीछे करके निकाल सकते हैं। और अगर वो ऐसे बोल दे कि टोटल एक्सपेंडिचर दे रखा है आपको तीस और टोटल रिसिप्ट्स दे रखा है पच्चीस और बोल दे फिस्कल डेफिसिट निकालो, तो क्या होगा? फिस्कल डेफिसिट का फॉर्मूला आपको पता ही है, total expenditure minus total receipts, कितना आएगा? पच्चीस माइनस बीस, तीस माइनस पच्चीस, सॉरी तीस माइनस पच्चीस आ जाएगा पाँच। इसी तरह अगर वो बोल दे आपसे रेवेन्यू डेफिसिट निकालो, तो रेवेन्यू रिसिप्ट्स आपको दे रखे हैं मान लो पंद्रह और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर दे रखा है आपको पच्चीस, बोला रेवेन्यू डेफिसिट निकालो, तो रेवेन्यू डेफिसिट का फॉर्मूला क्या है? Revenue expenditure minus revenue receipts, पच्चीस सॉरी हाँ पच्चीस माइनस पंद्रह, ये आ जाएगा टेन, ठीक है। इस तरीके से आगे पीछे करके ये कुछ निकाल सकते हैं और तीनों के डेफिनेशन भी पता लग गई, तीनों के इम्प्लीकेशन या निहितार्थ या अर्थ भी पता लग गए, ये क्या संकेत देते हैं, ठीक है।